गुड मॉर्निंग बच्चों, क्या हाल, कैसी रही मकर संक्रांति? खूब खाए सब? केवल खाए या पढ़े भी कुछ? मैंने तो क्लास दिया था। मेरे लिए तो प्राइमरी जो फेस्टिवल है वो स्टडी है, सेकेंडरी सब चीज़ है। तो मैं लगा, मेरे को लगा कि मेरे बच्चे भी तो इसी बात को फॉलो करते होंगे, इसलिए मेरे को क्लास देना चाहिए। <clears throat> क्योंकि उस सप्ताह में तो ऐसे भी कुछ कम क्लास हो पाए थे, तो हमें, हमें लगा कि क्लास हम लोग को होना चाहिए। चलो कोई नहीं, फिर से हम लोग इस वीक से अच्छे से क्लास करते हैं और फिर से हम कुछ नए क्वेश्चन के साथ तुम्हारे पास आए थे। बच्चे प्रीवियस क्लास में मैं तुम्हें न्यूमेरिकल पढ़ा रहा था, राइट, है ना? और चूंकि लंबे क्लास जाने लगे थे, जब टाइमिंग ज्यादा क्रॉस होने लगा था, तो मैं सेवन न्यूमेरिकल तुम्हें पढ़ाकर छोड़ दिया था और मैं तुम्हें कमिट किया था कि इसमें एक दो न्यूमेरिकल अगर और बनाते तो अच्छा रहता, क्योंकि वो अच्छे क्वेश्चन हैं। तो बच्चे सबसे पहले मैं तुम्हें आज दो मैथ्स बताऊंगा, दो न्यूमेरिकल बताऊंगा, उसके बाद फिर आज का टॉपिक्स मैं आगे लेकर के चलूंगा। तो प्रीवियस क्लास को ही अगर मैं लिंक्ड अप करूं तो क्वेश्चन नंबर एट, सेवन तक मैं बता रखा था। प्रीवियस क्लास में मैं क्वेश्चन नंबर सेवन तक बता रखा था, तो क्वेश्चन नंबर एट तुम्हारे सामने फिर हम लेकर के अभी आज आए हैं। और बच्चे फिर बच्चे अभी, अभी तक इतने लंबे क्लासेस के बाद, अभी बहुत सारे क्लासेस मैं तुम्हें दे चुका, प्रीवियस यूनिट का भी क्लास कुछ मैंने दिया, इस यूनिट में भी रेगुलर क्लास चल रहा है, एक सीक्वेंस के साथ क्लास चल रहा है। अभी भी बच्चे लिंक का इंतजार करते हैं, अभी भी बच्चे अगर व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होने का इंतजार करते हैं, तो हमें लगता है कि क्या आप लोग क्लास में बिल्कुल एलोन पढ़ते थे क्या? क्या आप लोग का अपना एक ग्रुप नहीं है? क्या आपके पास कोई सर्कल नहीं है? और क्या उस ग्रुप्स में किसी बच्चे के पास ये अपना जो यूट्यूब चैनल चल रहा है, इसमें इस चैनल का लिंक किसी के पास नहीं है? और अगर है तो आप क्लास उनसे क्यों नहीं लेकर के आज तक चैनल को सब्सक्राइब करके और क्लास को एक सीक्वेंस के साथ कर रहे हैं? एक साइंस के बच्चे के पास बिल्कुल आज का मोड ब्रेन होता है, साइंटिफिक ब्रेन होता है। आप प्लीज उसे यूज कीजिए और आप अधिक से अधिक क्लास पर फोकस करने का प्रयास कीजिए, नहीं तो फिर आप पीछे रह जाएंगे और बच्चे आगे निकल जाएंगे। मेरे यहां किसी भी दिन छुट्टी नहीं है। जितने क्लासेस अभी तक आपके क्लासरूम में होते उतना क्लासेस मैं आपको एक सीक्वेंस के साथ दे रहा हूं।
मैं आपको क्लास, जिस समय ऑफलाइन क्लास क्लोज हो रहा था उस समय मैं आपको कमिट किया था कि मैं आपको नुकसान नहीं होने दूंगा, तो मैं आपको हर संभव प्रयास कर रहा हूं कि आपको नुकसान नहीं हो। आप अगर खुद से खुद को अगर नुकसान दे रहे हैं तो इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। बच्चे आप स्मार्ट बनिए और स्मार्टनेस के साथ क्लासेस को कीजिए। चलिए अब आते हैं अपने टॉपिक्स पर। आज का क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है, अगर आप सीक्वेंस के साथ देख रहे होंगे तो प्रीवियस क्लास से ही आगे इसको अगर आप कनेक्ट करते हैं तो आठवां क्वेश्चन है, two particles of mass M, दो पार्टिकल है, एक पार्टिकल यहां पर है, एक पार्टिकल यहां पर है, दोनों का मास एम है, and separated by a distance two R, और दोनों पार्टिकल एक दूसरे से टू आर डिस्टेंस पर, अ, पड़ा हुआ है, and moving in a circle under the effect of their mutual gravitational force. अगर आप इसको ऐसे करके अगर एक सर्कल बना लें, सॉरी सॉरी ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, आप इस पर लें, इस पर लें, इस पर लें, ओ नहीं, ऐसे नहीं, वो तो रेडियस बन जाएगा। अगर आप एक पार्टिकल को यहां लें, एम है, एक पार्टिकल को यहां लें, एम है और ए टू आर, मैं केवल ए लाइन आपको यहां पर ड्रॉ करके दिया हूं। तो अगर इस ऐसे सर्कुलर पाथ पर अगर मूव कर रहा है तो find the speed of particle. सबसे पहले आप बताइए कि जो पार्टिकल यहां पर मूव कर रहा है उसका स्पीड क्या होगा, और साथ ही साथ मेरे को बताना कि बताइए इसका एंगुलर स्पीड भी क्या होगा। What is angular speed? Omega, omega. तो सबसे पहले हम लोग इसके स्पीड को फाइंड करने का प्रयास कर रहे हैं। आप अच्छे से क्वेश्चन को देखिएगा। चलिए पहले जगह बना लिया जाए ताकि क्वेश्चन को सॉल्व करने का हमें जगह मिल जाए एक अच्छा सा क्वेश्चन। तो आप समझ ही रहे हैं, क्वेश्चन तो यहां पर ही रखा हुआ है, एक क्वेश्चन है। सबसे पहले मेरे को बताइए कि यहां पर ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लगेगा। तो gravitational force F is equal to G M one बोले तो एम, एम टू बोले तो एम, और बाई उनके बीच का डिस्टेंस बोले तो टू आर, टू आर का square, that means G M M by four R square, F is equal. और बच्चे प्रीवियस क्लास में ही मैंने आपको बताया था कि कोई भी बच-, कोई भी बॉडी, कोई भी पार्टिकल्स अगर सर्कुलर पाथ पर मूव करता है तो वहां सेंट्रीपिटल फोर्स अप्लाई होता है, और this centripetal force F is equal to M V square by R. दोनों फोर्स है, दोनों को इक्वेट कर लो, M V square by R is equal to G M M by R square. एक एम कैंसिल हो गया, एक आर कैंसिल हो गया, तो क्या हो गया, V is equal to, V is equal to G M by R, और चूंकि यहां V square is equal to, तो फिर V is equal to क्या हो जाएगा, स्क्वायर हटेगा तो रूट हो जाएगा, root under G M by R.
ये क्या निकल गया, क्वेश्चन नंबर 1 निकल गया। उसमें हम लोग क्या फाइंड करना था, वेलोसिटी फाइंड करना था, और वेलोसिटी निकल गया root under G M by R. लेकिन साथ ही साथ ए निकला ए नंबर में, साथ ही साथ मेरे को बी नंबर में फाइंड करना है इसका एंगुलर वेलोसिटी भी। बहुत सिंपल है। अब यहीं से फिर से चलो, यहां से ही आ जाओ, यहां से ही वापस आ जाते हैं। तो अब मेरे को मिला कि v square is equal to G M by R, but तुम जानते हो कि v is equal to क्या होता है, ओमेगा आर। पढ़ाए हैं ना, v is equal to omega r. This is the relation between linear velocity and angular velocity, v is equal to omega into r. अगर इसे यहां पर पुट कर लो, now omega into are का square is equal to G M by R, bracket तोड़ो, omega square R square is equal to G M by R. अब ऐसा करो आर को यहां ले आओ, तो omega square is equal to G M by R cube, G M by R cube, और omega is equal to under root G M by R cube. तो यहां से इसको ऐसे भी तो लिख सकते हो ना, under root R square into R, R square का निकल जाएगा और root under G M by R, root under G M by R. अब बच्चे अगर गौर से देखो तो इस जी एम आंसर तो ऐसे तुम्हारा यहां ही हो गया, अगर तुम अच्छे से देखोगे तो आंसर तुम्हारा यहां ही हो गया, लेकिन अगर तुम इस वैल्यू को यहां पर पुट करना चाहो तो तुम ऐसे भी कह सकते हो कि omega is equal to one by R into V, और यहां से फिर से अगर तुम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लो तो v is equal to omega R. तो ये रिलेशनशिप है बच्चे, दोनों के बीच में यही रिलेशनशिप है। उम्मीद करें तुमको समझ में आ गया है, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही होगी ना, कोई प्रॉब्लम्स नहीं ना? चलो बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। इसको तुम और सोल्व कर सकते थे, किया जा सकता है तुम चाहो तो। इसको root under G M by R into one by two R भी लिख सकते हो, नहीं वन बाई are, यहीं पर आंसर छोड़ सकते हो, यहीं पर, यहीं पर आंसर छोड़ सकते हो, यस, यहीं पर आंसर छोड़ देने से तुम्हारा काम चल जाएगा। कुछ मिस्टेक हुआ है बच्चे इस क्वेश्चन में, कुछ मिस्टेक हुआ है। यहां देख, यहां से फोर छूट गया है, यहां से फोर छूट गया है, G M M by four R square था, वही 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 आंसर आने में दिक्कत हो रही थी। यस यस, तो यहां फोर आ गया ना, और फोर आ गया, यहां पर भी क्या हो जाएगा, फोर आ जाएगा, और फोर का रूट भी एस भी एस, एस क्या हो गया, यहां से ही चलो, यहां से इसका आंसर आ जाएगा ऐसा, वन बाई टू, फोर का निकल गया one by two under root G M by R, A, yes, A निकल गया। फिर यहां से ही चल, फोर आर, फोर आर, यहां भी फोर छूट गया था, यहां भी फोर ले लो, सब जगह फोर छूट गया था। यस, फोर का भी रूट बाहर निकाल लो, यहां फोर ले लो, फोर का भी रूट बाहर निकाल लो, यस। अब जाकर के आंसर तुम्हारा सही हो गया। Omega is equal to one by two R under root G M by R. बच्चे एक डिजिट छुट्टे से थोड़े से हम लोग का कंफ्यूजन हुआ, एक बार फिर से पूरे देख लो। मैं बताया कि ये डिस्टेंस इनके बीच का डिस्टेंस अगर टू आर है तो हो गया G M M by two R का स्क्वायर, इसका हम स्क्वायर करेंगे तो फोर आर स्क्वायर, और इस पर सेंट्रीपिटल फोर्स अप्लाई होगा M V square by R. दोनों फोर्स है, हम दोनों को इक्वेट कर लेंगे, एक आर कैंसिल हो जाएगा, एम कैंसिल हो जाएगा, V R square is equal to हो गया G M by four R. यहां से स्क्वायर हटाएंगे तो रूट हो जाएगा, फोर का रूट बाहर निकल गया, अंदर में रह गया root under G M by R. फिर अगर यहीं से क्वेश्चन को आगे बढ़ा रहे हैं तो V square is equal to G M by four R, लेकिन V is equal to omega R होता है, हम यहां पर पुट कर देंगे ओमेगा आर का square is equal to G M by R, और यहां से ब्रैकेट हम तोड़ेंगे तो omega square R square is equal to G M by four R, omega square equal to R square यहां आ जाएगा तो आर क्यू हो जाएगा, और यहां से स्क्वायर हटाएंगे तो रूट हो जाएगा। सिली मिस्टेक था, और फोर का रूट निकल जाएगा टू, आर स्क्वायर का रूट निकल जाएगा आर, अंदर में एक आर रह जाएगा और root under G M by R हो जाएगा। ए निकल गया एंगुलर वेलोसिटी। तो बच्चे यहां पर अपना कंप्लीट क्वेश्चन हुआ, लीनियर वेलोसिटी भी निकल गया और एंगुलर वेलोसिटी भी निकल गया। आप अच्छा से इसको नोट कर लीजिएगा, ना केवल केवल नोट बना करके, केवल नोट करके नोट्स केवल नहीं बनाइएगा बच्चे, ये सारे क्वेश्चन को आप अपने मन से भी अगर बनाते हैं एक बार पहले आप समझ लीजिए, फिर इसको आप एक बार दो बार अगर अपने मन से बनाते हैं तो फिर ऐसे क्वेश्चन बनाने का आपको हैबिट हो जाएगा। और एग्जामिनेशन में या क्लासरूम में या कहीं पर भी आपको ऐसे क्वेश्चन की अगर जरूरत होगी तो आप इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से अपने मन से बना सकते हैं। बच्चे ऐसे क्वेश्चन बनाते समय आपके पास कंसेप्ट होना चाहिए कि मेरे को लीनियर वेलोसिटी लेकर चलना है तो हम कैसे चलेंगे, मेरे को एंगुलर वेलोसिटी लेकर चलना है तो कैसे चलेंगे, क्या-क्या इनके बीच में रिलेशनशिप है। अब आते हैं हम लोग अपने नए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर नाइन पर। आज का क्वेश्चन नंबर टू बोले, और अगर एक सीक्वेंस के साथ अगर आप जोड़ करके चल रहे हैं, पीछे वाले क्लास से अगर इसको आप कनेक्ट करके चल रहे हैं तो क्वेश्चन नंबर नाइन। बच्चे यहां भी स्मॉल एम है, ध्यान रखिएगा, वो प्रिंट हो गया है कि स्मॉल एम है, सब जगह एम मास है। यहां पर, यहां पर कोई ओरिजिन है और यहां पर हो गया first particle, second particle, third particle, fourth particle, और according to your figure the mass of all particle is same as M.
And the distance from all particles from origin is respectively x is equal to 1, from O x is equal to 2, from O x is equal to, uh, 4, from origin x is equal to 8, from origin x is equal to 16, dot dot dot. All distance are measured from this origin O. These all are measured from this origin O. So this distance is 1, this distance is 2, this distance is 4, this distance is 8, another is 16, another is 34, dot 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 dot. These all distances are measured from origin. कहां से मेजर किया जा रहा है बेटा? ओरिजिन से मेजर किया जा रहा है। और आप अगर यहां पर आप, आपको क्या निकालना है? टोटल फोर्स फाइंड करना, फाइंड द नेट फोर्स, आपको नेट फोर्स फाइंड करना है। बच्चे ऐसे कंडीशंस में अगर आप एफ नेट निकालिएगा तो देखिए पहले इसके बीच में फोर्स निकालिएगा एफ वन, इसके बीच में फोर्स निकालिएगा एफ टू, इसके बीच में फोर्स निकालिएगा एफ थ्री, ऐसे आप फोर्सेस को निकालते जाइएगा और सारे फोर्सेस को निकाल करके आप सम कर लीजिएगा, ये निकल जाएगा F net, N E T net, net means total. अब अगर आप, आप बताइए फोर्स कितना हो जाएगा, आप बताइए क्या होता है, जी एम एम बोले तो एम स्क्वायर, और यहां से यहां के बीच का डिस्टेंस 1 बोले तो 1 स्क्वायर, जस्ट लाइक। आप बोलिए इनके बीच का फोर्स कितना हो जाएगा, तो जी एम एम बोले तो एम स्क्वायर, लेकिन ये डिस्टेंस कितना हो गया, 2 हो गया, तो 2 स्क्वायर। अब बोलिए यहां पर फोर्स कितना हो जाएगा, तो G M square upon 4 square, next G M square upon 8 square plus dot dot, कितना दूर तक जाइएगा। उम्मीद करते हैं कि सारा का सारा चीज आपको समझ में आ रहा होगा। अगर आप इसको और ब्रेक कर लीजिए तो G M square upon 1, G M square upon 4, G M square upon 16, G M square upon 64 plus dot dot dot. अब बच्चे आप क्या कर सकते हैं, आप स्वयं बताइए आप क्या कर सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं। तो आप ऐसा कर सकते हैं, आप ऐसा कर सकते हैं कि यहां से जी एम स्क्वायर आप कॉमन ले सकते हैं। चलिए बहुत अच्छा, तो 1 plus one by four plus one by sixteen plus one by sixty four plus dot dot. अब बच्चे आप जरा यहां पर अच्छे से समझिएगा, आप लोग पढ़े होंगे मैथमेटिक्स में, अलजेब्रा में आप प्रोग्रेशन पढ़े होंगे, प्रोग्रेशन, और तीन तरह का प्रोग्रेशन आप पढ़े होंगे, AP, GP, HP, arithmetic progression, geometrical progression and harmonic progression. AP, अब ऐसे तो ये सारा का सारा काम <laughs> आप मैथ्स में बेहतर कर चुके होंगे, लेकिन एपी में आप पढ़े होंगे कि 1 plus 2 plus 3 plus dot dot dot, लेकिन आप यहां पर क्या पढ़े होंगे, यहां पर आप पढ़े होंगे कि 1, 4, 16, 64 डॉट डॉट, और H P is equal to होता है 1 बाई ए पी। इसके लिए कोई अलग से रूल पढ़ने का जरूरत नहीं है, आप ए पी को आप रेसिप्रोकल कर दीजिएगा, एच पी मिल जाएगा। मतलब प्रोग्रेशन मेनली दो ही होता है, ए पी और जी पी। अब दोनों में क्या डिफरेंसेज है आप यहां देखिए, first term minus second term 2 minus 1, third term minus second term 3 minus 1। आप ए कितना आया, 1 आया, sorry a second term minus second term 2 है, ए भी कितना आया, 1 आया। मतलब इसमें माइनस करते हैं, first term minus second term, third term minus second term, fourth minus 3, fifth minus 4, मतलब जस्ट अपने आगे वाले से अगर माइनस कर लेते हैं और अगर ये डिफरेंसेस बार बार इक्वल आता है तो इसको हम बोलते हैं एपी। लेकिन अगर यही क्या करेंगे कि second by first, third by second, fourth by third, इसमें अगर डिवाइड करके देखते हैं और बार बार अगर वैल्यू इक्वल आता है तो इसको हम जीपी कहते हैं। अब जरा आप गौर कीजिएगा, इस टर्म्स को देखिएगा, इस टर्म्स को अगर आप इसमें इसको डिवाइड कीजिए तो 4 आ जाएगा, अगर आप इसमें इसको डिवाइड कीजिए तो 4 आ जाएगा, अगर आप इसमें इसको डिवाइड कीजिए तो 4 आ जाएगा। कहने का मतलब second term by first term is equal to third term by second term is equal to third term by sorry fourth term by third term is equal to, ऐसे आगे बढ़ते जाइए, फिफ्थ बाई 4 आगे जाइएगा, सिक्स्थ बाई 5, और ये पूरा का पूरा जब अगर इक्वल आते जाता है तो हम लोग इसको क्या बोलते हैं, जीपी बोलते हैं, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन कहते हैं। इसका मतलब है कि यह जो टर्म है, ये जो सीक्वेंस है, ये सीक्वेंस जीपी में है, ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में है। और बच्चे अगर ये ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में है तो अब आपको एफ नेट निकालने के लिए, नेट फोर्स निकालने के लिए ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन, हाँ अभी ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन में जो फर्स्ट टर्म होता है उसको ए कहते हैं। इसका मतलब, इसका मतलब कि ए इज इक्वल टू कितना हो गया बच्चा, ए इज इक्वल टू 1 हो गया। और आप जो डिवाइड करते हो तो डिवाइड करने के बाद जो आपको मिलता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आर बोलते हैं। तो आर कितना हो जाएगा, 1/4। नहीं, आप इसमें इसको डिवाइड कीजिए तो 1/4 में अगर 1 से डिवाइड कीजिएगा, अब 1/16 में 1/4 से कीजिएगा तो 1/4 आएगा, 1/64 में 1/16 से कीजिएगा तो 1/4 आएगा। इसी को हम कॉमन डिफरेंस बोलते हैं, इसी को हम आर कहते हैं। और अगर आपको ए भी मिल गया और आर भी मिल गया तो अब आप एफ नेट निकाल सकते हैं। इस जीएम स्क्वायर को ज्यों का त्यों छोड़ दीजिए, जीएम स्क्वायर में कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। और जीपी का फॉर्मूला होता है, क्या जीपी का फॉर्मूला होता है, 1 minus 1 by R, sorry A by A by one minus R, A formula होता है। तो एफ नेट अब आराम से निकल जाएगा। ए जी एम स्क्वायर को छोड़ दीजिए, ए का मतलब फर्स्ट टर्म बोलिए, फर्स्ट टर्म कितना था, वन है, upon one minus R, common difference कितना है, कॉमन डिफरेंस नहीं बोलिए आप, डिवाइड करके इसमें लाया जाता है वन बाई फोर, तो वन बाई फोर। अब यही हो गया बच्चे आंसर। आप इसको सॉल्व कर लीजिए, वन बाई यहां एलसीएम ले लीजिए तो four minus one by four, A four ऊपर चला जाएगा, इसका मतलब four by three G M square, ये हुआ आंसर। <coughs> बच्चे अच्छे क्वेश्चन थे, <coughs> इस क्वेश्चन में हमको बहुत चीज सीखने का मौका मिला। हम थोड़े से एपी देख लिए, जीपी देख लिए, एचपी भी देख लिए, और हम लोग को सीक्वेंस के बारे में पता चल गया, हम लोग को पता चल गया कि कैसे हम जीपी को फाइंड करते हैं। अब चूंकि मेरे को यहाँ पर अब एक क्वेश्चन में मैं, मेरे को फिजिक्स का न्यूमेरिकल बनाना है, टाइमिंग का ख्याल करना होता है, मैं इसमें और ज़्यादा बता सकता था, आ, लेकिन बाकी आप मैथ्स में पढ़ चुके होंगे तो ये मेरा रोल नहीं है। तो हम यहाँ पर एफ नेट निकाले, मैं बोला जी एम स्क्वायर को ज्यों का त्यों, इसको सोल्व करने का तरीका होता है, आपको इसके सॉल्व करने के लिए दो चीज पता होना चाहिए, एक ए पता होना चाहिए, ए का मतलब होता है फर्स्ट टर्म, और एक आर पता है, स्मॉल are पता होना चाहिए। आर का मतलब होता है second term by first term. तो मेरे को दोनों चीज पता चल गया, ए भी पता चल गया, आर भी पता चल गया। और अब ए जीपी सॉल्व करने का फॉर्मूला होता है A upon one minus R. तो चलिए हम यहां पर सारा वैल्यू पुट किए, सॉल्व किए और आंसर आ गया four by three G M square, यहां पर आ गया नेट फोर्स। तो उम्मीद करें बच्चे पूरा का पूरा समझ में आ गया है, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत अच्छे, अच्छे से आप इसको नोट कीजिएगा और फिर अपने मन से, जैसा कि मैं आपको बार-बार बता रहा हूं कि अपने मन से आप बनाने का प्रयास कीजिएगा। आपकी पूंजी वही है, आप कितने अच्छे टीचर से भी अगर आप पढ़ाई कर लें, लेकिन अगर आपका अच्छा रिवीजन नहीं है, अगर आपका, आपका सेल्फ स्टडी अगर अच्छा नहीं है, तो फिर किसी से भी पढ़ने से कोई फायदा नहीं है। कितना भी बड़े सेंटर में चले जाएं तो भी कोई फायदा नहीं है। टीचर तो सारे अच्छे ही होते हैं, टीचर तो अच्छे ही पढ़ाते हैं। आपका जो प्रोग्रेस है वो मोस्ट ऑफ ऑल डिपेंड करता है आपके सेल्फ स्टडी पर कि आप अपना सेल्फ स्टडी कितने आप डिसिप्लिन के साथ अपने सेल्फ स्टडी को की कर रहे हैं। और बच्चे अब आते हैं हम अपने अगले टॉपिक्स पर। अगला टॉपिक्स है कि मास ऑफ अर्थ कितना होता है, धरती माता कितनी बड़ी है। कितनी बड़ी बोलने का मतलब है कि उनका मास क्या है। आप जो पूरे अर्थ को जहां पर आप रहते हो, समुद्र है, पेड़ पौधे हैं, माउंट है, वो सारे के सारे ए देखो, ए अर्थ है, तो इस अर्थ का तुम्हें बताना है कि क्या मास है। What is the mass of earth, that is the question today. यही आज का प्रश्न है। ये धरती तुम देख रहे हो ना, इसी, इसी मा-, इसी अर्थ का मेरे को मास फाइंड करना है। तो बच्चे ध्यान देना, फिगर तो तुम देख ही रहे हो, अब तुम यहां पर आ जाओ। बाय the way हम कंसीडर करते हैं बच्चे कि जी मास of earth है कैपिटल एम। अगर तुम्हें थोड़ा सा मैं यहां पर एक छोटा सा फिगर बना लूं, वहां तो बड़ा बना हुआ है ही, तो इसका मैं कंप्लीट मास एम ले रहा हूं। और mass of body on the surface of earth, इस सरफेस पर कहीं पर भी जो बॉडी है वो कहीं पर भी, अगर, चलो मास को हम ए ले लेते हैं, ए सेंटर है, और ये सरफेस पर कहीं पर भी बॉडी है उसका मास हम स्मॉल एम कंसीडर करते हैं। तो बताओ कि इस अर्थ के सेंटर से ए जहां पर पार्टिकल है इसके डिस्टेंस को तुम क्या बोलोगे? रेडियस बोलोगे। एक्सेलेंट, रेडियस बोलोगे। और हम रेडियस ले लेते हैं कि कैपिटल आर है। तो फिर मेरे को बताओ कि अर्थ उस पार्टिकल पर कितना फोर्स अप्लाई कर रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स। बहुत इजी, पिछले दो तीन क्लास से तो यही बातें पढ़ते आ रहे हैं कि ये gravitational force F is equal to G M M by R square, G M M by R square. क्या निकल गया? फोर्स निकल गया। और <coughs> सॉरी, और बच्चे कंसीडर कर कि जिस जगह पर ये पार्टिकल है वहां पर का acceleration due to gravity G है, acceleration due to gravity G है, गुरुत्वीय त्वरण जी है। तो बता दे फिर यहां पर वेट कितना हो जाएगा, या उस बॉडी पर बॉडी का अपना वेट बोले या फोर्स बोले, कितना हो जाएगा? एम जी हो जाएगा। एक्सेलेंट, एम जी हो जाएगा। <coughs> Force is equal to M into G. अब देख तो बच्चा, ए भी एफ है और ए भी एफ है, क्या तुम दोनों को इक्वेट कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। तो चलो कर ही लो ना। तो फिर अब हम अगर दोनों को इक्वेट किए, दोनों को हम इक्वेट कर रहे हैं, तो इक्वेट करेंगे तो क्या हो जाएगा? M G is equal to G M M by R square. और यहां से एम क्या हो गया? कैंसिल हो गया, ए एम कैंसिल हो गया, क्या बच गया? G is equal to G M by R square. अब अगर आगे जाओगे, अभी तो तुम मास फाइंड कर रहे हो, जब तुम मास फाइंड कर लोगे तो यहां पर जी का, मास का, रेडियस का, अगर ये सारे के सारे वैल्यू तुम यहां पर पुट कर दोगे तो जी का value on the surface of earth 9.8 आ जाएगा। मैं आगे करके तुम्हें दिखला दूंगा। और बच्चा ए रेडियस कितना होता है बता दो, तो ए रेडियस कितना होता है? तो मैं यहां पर लिख दिया हूं, ए जो रेडियस होता है 6400 किलोमीटर होता है। अर्थ के सेंटर से सरफेस तक का डिस्टेंस, जिसको हम रेडियस बोलते हैं, radius of earth, the value of this radius of earth is 6400 kilometre. अगर इसको तुम मीटर में चेंज कर लोगे तो now 64 into 1000 metre, that mean 64 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 metre. अगर डेसिमल, डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट कर दोगे तो 6.4 into ten to the power 6 metre. 1 2 3 4 5 6, decimal को यहां पर ले आएंगे, और जब डेसिमल को यहां पर ले आएंगे तो 6 डेसिमल हम बैक जा रहे हैं, लेफ्ट जा रहे हैं, तो ten to the power 6 metre.
तो इसी को तुम 6400 किलोमीटर भी कह सकते हो और इसी को तुम 6.4 point four into ten to power six metre. अच्छा जी का वैल्यू कितना होता है बच्चा? जी का वैल्यू होता है 6.67 point six seven into ten to the power minus eleven. और स्मॉल जी का वैल्यू कितना होता है बाबू? 9.8 into sorry 9.8 metre per second square. तुम्हें तीन आइडेंटिटी का वैल्यू चाहिए था। यहां से जब तुम एम का वैल्यू लोगे, आर स्क्वायर ऊपर चला जाएगा, नहीं जाएगा? क्या था? G is equal to G M square by R square, यही ना तुम्हारा आया। अब यहां से मास चाहिए तो आर स्क्वायर आ जाएगा यहां, G R square upon G. अब इस मास को फाइंड करने के लिए ये तीन आइडेंटिटी का तुमको वैल्यू चाहिए, जी का, रेडियस are का और कैपिटल जी का, सारा वैल्यू तुम जानते हो। ए तुम स्मॉल जी का वैल्यू जान रहे हो, तुम रेडियस कैपिटल आर का वैल्यू जान रहे हो, मीटर में भी मैंने कन्वर्ट करने के लिए तुम्हें बता दिया, और कैपिटल जी का भी वैल्यू तुम जान रहे हो। ये सारे के सारे वैल्यू को अगर यहां पर इक्वेशन थ्री में अगर पुट कर दोगे और सोल्व कर दोगे तो बच्चा तुमको मास of earth, धरती का द्रव्यमान, पृथ्वी का द्रव्यमान तुम्हें मिल जाएगा। चलो हम लोग और आगे कैलकुलेशन को ले चलते हैं। अब यहां देखो सारा वैल्यू को मैंने पुट किया, कितना आ गया? 5.98 point nine eight into ten to the power twenty four K G. और इसी ऐसे ए एग्जैक्ट वैल्यू है, लेकिन इसी को आप 5.98 को तुम राउंड फिगर में 6 लिख सकते हो, that mean 6 into ten to the power twenty four K G. ए क्या होता है? यही मास होता है इस पूरे अर्थ का। ए जो सामने में तुम्हें पूरी धरती जो दिखाई दे रही है, इस पूरे धरती का जो मास होता है वो कितना तुम्हें मेजर किया गया? Six into ten to the power twenty four K G. ए हो गया अप्रोक्सीमेट। राउंड फिगर में अगर, अगर तुम एग्जैक्ट वैल्यू चाहते हो तो 5.98 point nine eight into ten to the power twenty four K G. ये पूरे अर्थ का जो मास होता है वो यही होता है बच्चा। ये सारे वैल्यूज को अगर तुम ध्यान में रखते हो तो तुम्हारा जीके जीएस में भी काम आ जाएगा और तुम्हारे फिजिक्स के क्वेश्चन में भी काम आएंगे। आगे जाओगे तो इस वैल्यू को सो रख करके और तुम्हें कुछ कैलकुलेशन भी करना पड़ेगा। तो अभी तक तुम क्या पढ़े? मास of earth पढ़े। <coughs> अब एक और टॉपिक तुमको मैं बता देता हूं, ऐसे तो टाइम निकलते ही जा रहा है, टाइम का अपना एक, अ, क्राइसिस है, लेकिन फिर भी तुम थोड़े तेजी से इस बार देखना। तो मैं Density of earth भी तुम्हें बता देता हूं कि पृथ्वी का घनत्व कितना होता है। डेंसिटी का मतलब क्या होता है? घनत्व। अर्थ का क्या डेंसिटी है। एक बार बच्चे तुम ए फिगर को भी समझो। ए मैं अर्थ के भीतर का पार्ट तुम्हें दिखलाने का प्रयास कर रहा हूं। ये देखो अर्थ का इनर कोर है, इनर कोर है, ये आउटर कोर है, और इसको मैं मेंटल बोलता हूं। और सबसे जो ए पार्ट है इस पार्ट को मैं क्रस्ट बोलता हूं। तो ये सारे के सारे जो ये जो पार्ट बने हुए हैं, ये जो कोर बने हुए हैं, तो वो जिस चीज से बने हुए हैं उन चीजों का डेंसिटी को ही हम बोलते हैं Density of earth. तो अगर तुमको एक न्यूमेरिकली न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ तुम्हें पूछने का, अगर <laughs> तुम्हें जानने का अगर जरूरत पड़ रहा है कि Density of earth क्या होता है, तो ये Density of earth का मैं एक सिंपल कैलकुलेशन करके तुमको यहां पर मैं बता दूं कि Density of earth कितना होता है। अब भी अभी तुमने पढ़ा कि जी इज इक्वल टू क्या पढ़ा बच्चा, G M by R square. मान लो कि डेंसिटी रो है, ए रो ऐसे लिखा हुआ है, ए, ए पी नहीं कोई बच्चा पढ़ लेना, डेंसिटी को ऐसे लिखते हैं, ऐसे तो मैं बहुत बार पहले ही बता चुका हूं, ए डेंसिटी का साइन होता है। <coughs> बाय the way मैं डेंसिटी को ऐसे रो ले लेता हूं कि ये डेंसिटी है। तो बच्चा कितना हो जाएगा मास, क्या होता है मास इज इक्वल टू, तो तुम बहुत पहले पढ़ चुके हो कि mass is equal to volume into density. और अभी तुम लिए कि अर्थ का रेडियस अगर आर है, मास अगर एम है, तो अगर रेडियस आर है तो बोलो उसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, four by three pi R cube. Normally earth को स्फेरिकल माना गया है, गोला माना गया है, और मेंसुरेशन में तुम पढ़ चुके हो कि गोले का आयतन बराबर four by three pi R cube, volume of sphere is equal to four by three pi R cube, और डेंसिटी को ज्यों का त्यों तुम रो ले लो तो यहां मास हो जाएगा four by three pi R cube into rho हो जाएगा ना बच्चा। अच्छा चलो, अब इस वैल्यू को, इस एम को तुम यहां पुट कर दो। क्या हां अभी तुम्हारे पास वैल्यू था ना, G is equal to G M by R square. ऐसा करो a G by R square को ज्यों का त्यों रखो और मास जो तुम यहां से ए जो <laughs> निकाले इस मास को तुम four by three pi R cube into rho, समझ में आ रहा है ना, ये वैल्यू को तुम यहां पर पुट कर लो। <laughs> ये देखो यहां पर पुट कर लिए। अब यहां से सॉरी ये कैपिटल जी है, अब यहां से तुमको रो निकाल, ऐसा करो दो आर तो कट जाएगा, क्या बच गया, जी इज इक्वल टू बच गया G four pi R rho upon three. अब केवल तुम्हें रो का वैल्यू चाहिए तो जी थ्री को लेते जाओ यहां पर, three G four pi G R. अब ये सारा का सारा वैल्यू तुम जान रहे हो, जी का वैल्यू भी तुम जानते हो नाइन पॉइंट एट, कैपिटल जी का वैल्यू जानते हो six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर, और रेडियस भी अभी तुम्हें बता चुके हैं six point four into ten to the power six metre. ये सारे के सारे वैल्यू को बच्चा अगर तुम यहां पर पुट कर दो और पुट करके अगर तुम इसको सॉल्व करो तो तुम्हें एक एग्जैक्ट फिगर तुमको यहां पर मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा, five four seven eight point four K G per metre cube. यहां देखो सारा वैल्यू पुट किया हुआ है, थ्री को रहने दिए, जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट रहने दिए, बाई फोर पाई का means three point one four, capital G का means six point six seven into ten to the power minus eleven, और आर का मतलब यहां स्पेस नहीं था तो इंटू का साइन देकर मैं यहां लिख दिया हूं six point four into ten to the power six. और ये सारे वैल्यू को जब कैलकुलेट किया गया तो five four seven eight point four K G per metre cube, ये हो गया Density of earth. तो बच्चे आज मास भी मैंने तुम्हें बता दिया, आज मैंने डेंसिटी भी तुम्हें बता दिया, बता दिया, और साथ में तुमको दो अच्छे क्वेश्चन भी मैंने बच्चे तुम्हें बताया। तो ये सारे क्वेश्चन को, ये सारे वैल्यूज को, अ, तुम अच्छा से पढ़ाई करना, और उसके बाद फिर हम तुमको आगे के क्लास में और डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स लेकर के आऊंगा। क्लासेज रोज अच्छे होते जाएंगे, और जितना मैं एक्सप्लेनेशन तुम्हें दे रहा हूं उतने एक्सप्लेनेशन तो मैं तुम्हें क्लास में भी शायद ऑफलाइन क्लास में भी नहीं देता था। बच्चे तुम लोग का जो एक कॉम्प्लीमेंट उधर से आ रहा है कि यस सर आप बहुत अच्छे पढ़ा रहे हैं वगैरह वगैरह, अब अपने मुंह से मैं क्या बोलूं, अ, सारे बच्चे तुम एक दूसरे देख ही रहे हो। ये जो कॉम्प्लीमेंट तुम्हारा आता है, एक कॉम्प्लीमेंट, अब केवल कॉम्प्लीमेंट का ही जरूरत नहीं है, कमेंट्स का भी जरूरत है। <coughs> जो अच्छा हो तो अच्छा बोलना है, अगर कुछ उसमें से कुछ प्रॉब्लम्स है तो वो भी बताना है, उससे टीचर्स इनकरेज होता है। बच्चे तुम मेरे से सीखते हो और मैं तुम लोगों से सीखता हूं, है ना, यही तो जीवन है, ऐसे तो चलते रहेगा। तो मेरे को भी सिखाते चलना, that means अपना कंप्लीमेंट और कमेंट्स देते चलना। मैं भी तुम्हें जितना हो सकता है उतने अच्छे से मैं तुम्हें पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूं। तो बहुत अच्छे से इस पढ़ाई को करते चलो, और फिर मैं अगले क्लास में नए टॉपिक्स के साथ फिर तुमसे मिलूंगा। तो ओके, हैप्पी डे बच्चे।